सो, दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं FanCode E C S T ten resident series के जो मैच नंबर 45 खेला जाएगा BER vs RCD के दरमियान में। दोस्तों इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करने वाले हैं। BER और RCD के अभी तक जितने भी मैचेस हुए हैं सारे मैचेस को इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। BER के टीम ने दोस्तों अभी तक इस सीरीज के सात मैचेस खेल चुके हैं, हालांकि खेलने आठ मैचेस चाहिए था लेकिन एक मैच बारिश के कारण अवेंडेड रहा है। लेकिन अगर आप देखोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे तीन मैचेस लॉस किए हैं इस टीम ने सात मैचेस में और चार मैचेस विन करते हुए दिखे हैं। तो ये था हालांकि BER की टीम, लेकिन RCD की टीम के बारे में बात करेंगे तो दोस्तों इस टीम ने टोटल आठ मैचेस कंप्लीट खेल चुके हैं, जिसमें से तीन मैचेस लॉस किए हैं और बाकी अगर आप देखोगे तो पांच मैचेस विन करते हुए दिखे हैं। दोस्तों इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से खिलाड़ी ने लगातार ओपन करते हुए दिखा है, कौन से खिलाड़ी फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए नजर आए हैं। दोस्तों जितने भी खिलाड़ी है सारे खिलाड़ी का बैटिंग ऑर्डर मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि इस सीरीज के खेले गए मैचेस में कौन से खिलाड़ी ने सबसे बेहतरीन परफॉर्म किया है और आज अपने टीम में ले सकते हो। दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी सबसे बेस्ट चॉइस देने वाला हूं, जिसके मदद से आज यहाँ पे आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के शानदार टीम तैयार कर सकते हैं। तो सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा इस वीडियो के अंदर इस मैच का। तो अगर आप इस मैच में एक शानदार टीम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से अंत तक देखना, ताकि इस मैच का आपको पूरी नॉलेज मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर चैनल पे नए जुड़े हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना गाइस, ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुंचेगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। देखो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों, ये ग्रुप बिल्कुल फ्री ग्रुप है और इसी चैनल का ये टेलीग्राम ग्रुप है। यहाँ पे अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलता है, क्योंकि लाइनअप आने के बाद कोई भी अगर चेंजेस होता है, कोई अगर नए खिलाड़ी इन करते हैं, किसी खिलाड़ी को अगर यहाँ पे ड्रॉप करेंगे तो फाइनल टीम यहीं पे अपडेट करने के बाद प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इसका लिंक, पहला लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहला लिंक दे दिया गया है, साथ ही साथ इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में भी पिन कर दिया गया है, यानी दो जगह लिंक है, कहीं पे भी क्लिक करके आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपने ज्वाइन कर लिया होगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ेंगे और शुरुआत करेंगे दोस्तों BER के टीम से। दोस्तों इस टीम से आपको जो ओपन करते हुए दिखेंगे रोहित ग्रोवर, जो कि टीम के ओपनर बल्लेबाज हैं। पहले मैच में दो रन स्कोर किए थे, फिर यहाँ पे चालीस रन, फिर चौंसठ, फिर अट्ठाईस, एक विकेट निकाले हैं, फिर अड़तालीस रन बना के एक विकेट चटकाए, फिर यहाँ पे बैटिंग बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहे हैं, फिर बाईस रन बना के एक विकेट निकाले। देखो ये टीम का ओपनर बल्लेबाज है दोस्तों, साथ ही साथ आपको पूरे दो ओवर ये गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आप इनको मिस नहीं कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो सेकंड राउंड पे खेलते हुए देखेंगे अभिलाष, जो कि पहले दूसरे और यहाँ पे देखोगे तो तीसरे मैच में भी कंटिन्यू फ्लॉप रहे हैं। हालांकि लास्ट मैच इनको ओपन करने का मौका मिला, जिसमें से इन्होंने इक्कीस रन का पारी खेल दिया।
बाकी करण सिंह की बात करेंगे तो छह नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए बैटिंग से तो फ्लॉप थे, लेकिन बॉलिंग से दो विकेट इन्होंने निकाला है। फिर इन्होंने एक विकेट चटकाए कंटिन्यू देखते तो इनको विकेट मिला है। देखो टीम के ये मेन बॉलर है, पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए देखेंगे और विकेट भी काफ़ी शानदार ले रहे हैं, तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं, अगर खेलेंगे तो आज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी मनीष तिवारी की बात करें, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं, तीन मैच खेले, तीनों मैच में फ्लॉप रहे, इनको ड्रॉप करो। वहीं साहिल लाल की बात करेंगे तो टीम का फर्स्ट उनका खिलाड़ी है, पहले मैच में फ्लॉप रहे, यहाँ पे दो रन, फिर चार, फिर यहाँ पे देख सकते हो थर्ड डाउन पे बल्लेबाजी करते हुए छब्बीस रन, फिर यहाँ पे दस रन, फिर बाईस रन का पारी खेलते हुए दिखे हैं। तो दोस्तों ये स्टेट्स इनका है, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कोई बड़े पारी अभी तक खेलते हुए नजर नहीं आया, क्योंकि टॉप इनको भेजा जा रहा था और लगातार टीम को निराश कर रहा था। लेकिन वहीं इनके बारे में बात करें, इनका स्टेट्स कुछ खास नहीं अभी तक खेलते हुए नहीं देखे, इनको ड्रॉप करेंगे। दोस्तों मैं अगर बात करें इमरान बुखारी के बारे में, दोस्तों ये खिलाड़ी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। देखो बॉलिंग देखोगे तो इनका बहुत ही शानदार है, सात नंबर पे बल्लेबाजी करते हुए आठ रन स्कोर किए तो और एक विकेट निकाले हैं। कंटिन्यू इनको विकेट मिला है, देख सकते हो एज ए बॉलर आपको कंप्लीट दो ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। इंपॉर्टेंट बॉलर है, आप इनको जरूर ट्राई करना अपने टीम में। बाकी नागा की बात करेंगे तो टीम के पांच नंबर पर बल्लेबाजी करते हुए पांच रन बना के एक विकेट निकाले, फिर आठ रन बना के एक विकेट, फिर यहाँ पे फ्लॉप रहे लगातार दो मैच में। दोस्तों ये आपको कंप्लीट दो ओवर बॉलिंग करते हुए देखेंगे अगर खेलेंगे तो, हालांकि खेलने के चांसेस इस खिलाड़ी का काफ़ी कम है, क्योंकि अगर आप देखोगे तभी तक दोस्तों चार मैचेस ही खेले हैं और इस इसके जगह पे यहाँ पे बाकी खिलाड़ी भी खेलते हुए नजर आ सकते हैं, जो और भी ऑप्शन है, लेकिन खेलेंगे तो ये चीज़ याद रखना कंप्लीट दो ओवर करेंगे। बाकी अवैसी जफर की बात करेंगे, टीम के थर्ड डाउन पे बल्लेबाजी करते हुए बैटिंग से तो फ्लॉप था, लेकिन बॉलिंग से एक विकेट निकाला है। पूरे ओवर की गेंदबाजी में उन्नीस रन उन्होंने खर्च करा था, फिर पांच रन बनाए थे, यहाँ विकेट नहीं मिला, फिर एक रन बना के एक विकेट, फिर कंटिन्यू दोस्तों देख सकते हो काफी बढ़िया इन्होंने विकेट निकाले हैं। देखो ये खिलाड़ी मुझे काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है, रीजन यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे और टीम के अच्छे बॉलर भी है, तो इनको जरूर ट्राई करना। बाकी नी की बात करेंगे, देखो ये कैप्टनसी के लिए काफी लोगों ने इनको ट्राई किया हुआ है, बिल्कुल सही है दोस्तों, क्योंकि टीम का ओपनर बल्लेबाज प्लस आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, टीम के मेन बॉलर है, आप इनको ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। इक्यावन रन पहले मैच में तीन विकेट, तेरह रन बना के एक विकेट, चालीस रन बना के एक विकेट, फिर यहाँ पे एक विकेट, फिर सत्रह रन बना के एक यहाँ पे तीन विकेट चटकाए थे। आप समझ सकते हो कैप्टनसी के लिए ये बिल्कुल सेफ ऑप्शन रहेगा। बाकी यहाँ पे अलेक्स स्मिथ की बात करेंगे, दो मैच खेले हैं, पहले मैच में एक विकेट, दूसरे मैच में बंदा फ्लॉप रहा है। वहीं विमल की बात करेंगे दोस्तों, दो मैच खेले हैं, दोनों मैच में अगर आप देखोगे तो टोटल उन्होंने सात विकेट निकाल चुके हैं। खेलेंगे तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा, आप समझ सकते हो मात्र दो मैच में ही इन्होंने इतना इतने काफ़ी बढ़िया परफॉर्म किया है, तो खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी बात करें प्रकाश डेविस के बारे में तो तीन मैच चार मैच खेले, चारों मैच में इनका कुछ खास स्कोर रहा नहीं है। वही सदम गिल की बात करेंगे तो फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए आठ रन बना के एक विकेट, फिर यहाँ पे आठ रन बनाए थे, दो विकेट निकाला, फिर पांच रन बना के एक विकेट, फिर उन्होंने एक विकेट निकाला। देखो टीम के ये बहुत ही शानदार बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, टीम के मेन बॉलर है, तो आप इनको एज ए बॉलर जरूर ट्राई करना दोस्तों। ये बॉलिंग सेक्शन में नजर आएंगे लेकिन बल्लेबाजी भी करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों ये था स्टेट्स यहाँ पे BER का जो अभी तक इस सीरीज में खेले हैं। लेकिन सेकंड टीम की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आरसीडी के टीम के बारे में। तो यहाँ पे जब को ओपन करते हुए देखेंगे मुस्तफ़ा खान, जो कि ओपन करते हुए पहले मैच में चौदह रन बनाए थे, फिर यहाँ पे तेरह रन, फिर सात, फिर यहाँ पे सैंतीस रन, फिर चौदह, फिर सात, फिर दो, फिर उन्होंने उन्नीस रन का पारी खेलते हुए दिखाया। देखो टीम का ये भी ओपनर बल्लेबाज है और इंपॉर्टेंट रहेंगे, आप इनको ड्रॉप नहीं कर सकते हैं दोस्तों। बाकी अरुण कुमार की बात करें, इनका स्टेट्स कुछ खास इनको ड्रॉप करेंगे। वही संदीप कंबोज की बात करेंगे, टीम के ओपनर बल्लेबाज ये भी है, उन्नीस रन बना के दो विकेट निकाले पहले मैच में, फिर यहाँ पे छह रन, फिर यहाँ पे फिफ्टी वन रन बनाए थे, यहाँ विकेट नहीं मिला, फिर एक रन, फिर यहाँ पे चार रन बना के एक विकेट, फिर बारह रन बना के एक विकेट कंटिन्यू देख सकते हो। ये भी काफी शानदार विकेट निकालने दोस्तों, ये भी बहुत ही सुपर खिलाड़ी रहेंगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, ये एक और चॉइस आपके पास रहेगा। बाकी इनके बारे में बात करेंगे, देखो अभी तक तीन मैच खेले, पहले मैच में पच्चीस रन, फिर पांच रन, फिर चौदह रन का पारी खेलते हुए दिखे हैं। हसन मुबारक की बात करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पे सेकंड राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए सत्रह रन बना के एक विकेट चटकाए हैं पहले मैच में, फिर तेरह रन बना के एक विकेट, फिर बारह रन बना के एक विकेट, फिर बारह रन बना के दो विकेट, फिर तीस रन बनाए थे, यहाँ पे विकेट नहीं निकाल पाए थे। देखो टीम का ये सेकेंड राउंड का खिलाड़ी है, ये आपको यहाँ पे दोस्तों पूरे दो ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे, ये चीज़ भी याद रखना। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए ये भी एक और ऑप्शन रहता है आपके पास जो जीएल में काफ़ी काम आ सकते हैं। बाकी पहले मैच में इन्होंने दो विकेट निकाले थे अमृत पॉल, दूसरे मैच में देखोगे तो बल्लेबाजी से फ्लॉप थे, लेकिन यहाँ पे बॉलिंग से एक विकेट निकाले हैं। वही गुलजार रसूल की बात करेंगे तो फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए सोलह रन बना के एक विकेट पहले मैच में, फिर दोस्तों इन्होंने छियासठ रन बना के एक विकेट निकाले, फिर बैटिंग से तो फ्लॉप थे लेकिन बॉलिंग से दोस्तों यहाँ पे अट्ठाईस रन खर्च किए थे, विकेट नहीं निकाल पाए थे। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही सुपर खिलाड़ी रहेंगे, खेलेंगे तो एक चीज़ याद रखना, टीम का फर्स्ट राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए दिख जाएंगे, प्लस आपको पूरे दो ओवर गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। बाकी बेलाल जटरन की बात करेंगे, थर्ड डाउन पे खेलते हुए दोस्तों इन्होंने छह रन बना के एक विकेट निकाले, फिर चौदह रन बना के दो एक विकेट चटकाए, फिर यहाँ पे चौंतीस रन बना के दो विकेट, फिर यहाँ पे चौदह रन बना के एक विकेट दोस्तों, फिर छत्तीस रन बनाए थे, विकेट नहीं निकाल पाए थे। लेकिन एक बात याद रखना दोस्तों, बल्लेबाजी से जिस प्रकार ये बंदा स्कोर कर रहा है बहुत ही सुपर रहेंगे आपके लिए, और गेंदबाजी भी कंप्लीट दो ओवर करेंगे तो यानी दोनों से चांसेस है कि आपको ये पॉइंट्स देंगे। बाकी अहमद अली की बात करेंगे तो पहले मैच में फ्लॉप, फिर दो विकेट, फिर लगातार फ्लॉप रहे, देख सकते हो। वहीं राहुल गरवार की बात करेंगे तो इनके बारे में मैंने पहले बताया, बहुत ही सुपर खिलाड़ी रहने वाले हैं। पहले मैच में यहाँ पे पहले स्टार्टिंग के दो मैच में तो काफ़ी बढ़िया विकेट मिला था, फिर फ्लॉप रहे थे, फिर एक विकेट, फिर यहाँ पे देख सकते हो लास्ट मैच भी एक विकेट इनको मिला है। बाकी बात करेंगे नूरुल्लाह के बारे में तो पहले मैच में फ्लॉप, फिर यहाँ पे कंटिन्यू विकेट चटकाएं दोस्तों, ये बहुत ही सुपर बॉलर है, पूरे दो ओवर गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, एज ए बॉलर ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। बाकी अजम अली की बात करेंगे दोस्तों, तीन मैच खेले हैं, तीनों मैच में अगर आप देखोगे टोटल तो दोस्तों इन्होंने चार विकेट निकाल चुके हैं। टीम के मेन बॉलर है, कंप्लीट आपको दो बार बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, तो आप इनको ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। कपिल की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पहले मैच में एक विकेट, फिर यहाँ पे सेकेंड राउंड पे बल्लेबाजी करते हुए अट्ठारह रन बना के दोस्तों इन्होंने दो विकेट निकाला था, फिर चार रन बना के तीन विकेट, फिर बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप, फिर उनतीस रन बना के एक विकेट, फिर छह रन बनाए थे, यहाँ विकेट नहीं निकाल पाया था। लेकिन दोस्तों ये टॉप पे भी बल्लेबाजी कभी कभी करते हुए दिख रहे हैं, प्लस ये आपको मिडिल ऑर्डर पर भी करते हुए दिख जाएंगे। अगर ये आ, मतलब बैटिंग ऑर्डर देखा जाए तो टॉप पे ऑलमोस्ट करते हुए दिख जाएंगे, प्लस गेंदबाजी भी करेंगे, तो इनको भी अपने टीम में जरूर ट्राई करना। बाकी इन दोनों का स्टेट्स कुछ खास नहीं है, इनको ड्रॉप करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों ये था स्टेट्स दोनों ही टीम के जो अभी तक इस सीरीज में परफॉर्म करते हुए आर्मी के प्लेयर्स ने।
दोस्तों सारे खिलाड़ी को देखते हुए मैंने आपके लिए एक बेस्ट टीम तैयार किया है, तो चलिए उस टीम की ओर आगे बढ़ेंगे। लेकिन इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर अभी तक वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं करा है तो प्लीज़ यार लाइक जरूर कर देना यार, क्योंकि मैं पूरी मेहनत से सारे प्लेयर्स का स्टेट्स लाते रहता हूं। और इसी प्रकार का आने वाले मैचेस का भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना गाइस, ताकि आने वाले मैचेस का वीडियो मैं जैसे अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन पहुँचेगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको मिल पाएगा। बाकी चलिए हम लोग इसके बेसिस पे एक बेहतरीन टीम की ओर बढ़ते हैं। सो दोस्तों शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। देखो यहाँ पे थोड़ा क्रेडिट इशू आएगा, आपको पता ही होगा काफ़ी मैचेस हो चुका है दोस्तों इस सीरीज में, और यही कारण है कि थोड़ा क्रेडिट प्रॉब्लम आएगा। जो अगर आपको देखो, आप अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे थोड़ा सा यहाँ पे आपको टीम बनाने में थोड़ा दिक्कत आ सकता है। इसी का इसी वजह से मैं आपको कहता हूँ कि स्टेट्स देख लो, जो आप यहाँ पे जो आपको ज़्यादा बेटर लगे दोस्तों, ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे, सिर्फ और सिर्फ उसी खिलाड़ी से आप रिस्क लेना। बाकी अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे आपके लिए मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, BER के टीम की तरफ से अगर आप देखोगे तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाला है और इनका सिलेक्शन काफ़ी बढ़िया है। एम खान यू ये भी ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों। यहाँ पे चॉइस आपके पास रहेगा, इनका 8.5 है और यहाँ पे 9.5 है इनका। अगर यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे एम खान यू को ट्राई करते हो दोस्तों तो ये चॉइस आपके पास रहेगा। मैं बार बार कह रहा हूँ क्योंकि अगर आप इनको लेते हो, मैंने सिर्फ और सिर्फ अभी इनको ड्रॉप करने का कारण एक ही है कि ऑलराउंडर से मैंने चारों इंपॉर्टेंट खिलाड़ी को मैंने अपने टीम में ले रखा है। तो आप समझ रहे हो कि ऑलराउंडर से जो खिलाड़ी रहेंगे ज़्यादा इंपॉर्टेंट्स मैंने इसलिए दिया इनको क्योंकि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। बाकी चॉइस आपके पास है, अगर आप लेना चाहते तो एम खान यू को ट्राई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मैं फिलहाल इनको अपने टीम में लूंगा, जो कि ये भी आपको टॉप पे खेलते हुए दिखेंगे। बाकी बैटिंग की बात करेंगे तो तीन बैट्समैन आपके टीम में होने जरूरी हैं। आर ग्रोवर जो कि आपको टॉप पे बल्लेबाजी के साथ साथ दोस्तों बहुत ही शानदार परफॉर्म करते हुए दिखेंगे, क्योंकि अभी तक देखोगे तो इस सीरीज में काफी बढ़िया इन्होंने खेला है, तो इनको जरूर ट्राई करना। वहीं एच मार्क की बात करेंगे तो आरसीडी के टीम की तरफ से ये इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। के सिंह को अपने टीम में लेते हुए चलेंगे, जिनका स्टेट्स देखोगे तो अभी तक इस सीरीज में BER की टीम की तरफ से काफी बढ़िया इन्होंने भी खेला है। बाकी बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे ऑलराउंडर के बारे में। दोस्तों यहाँ पे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए एस कंबोज को भी मैंने इंपॉर्टेंट बताया कैप्टनसी के लिए, तो ये भी बहुत ही सुपर खिलाड़ी रहने वाले हैं। देखो इनको यहाँ पे काफी कम लोगों ने अभी इस वजह से लिया हुआ है क्योंकि लास्ट मैच में नहीं खेले हैं। अगर खेलते हैं तो आप इनको मिस नहीं कर सकते हो, तो इनको अपने टीम में ट्राई करते हुए चलेंगे, जो इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। बाकी ये भी सुपर ऑप्शन रहने वाले हैं, मैंने पहले कहा था जो कैप्टनसी के लिए अगर खेलेंगे तो ट्राई करेंगे। बाकी इनको अपने टीम में ले रखा है। बाकी चॉइस आपके पास रहेगा, अगर यहाँ पे आप ड्रॉप करते हो दोस्तों तो जी रसल को ले सकते हो, ये भी खिलाड़ी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करते हुए दिखेंगे। याद रखना कल के एक भी मैचेस नहीं हुआ है बारिश के कारण, तो दोस्तों अगर आज यहाँ पे मैचेस होते हैं ये खेलेंगे ही, मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद है गाइस, क्योंकि आपको पता ही होगा टीम के मेन खिलाड़ी है, हो सकता है इसको गाइस यहाँ पे आज के लिए ही मतलब कि जो मैचेस अभी जो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इसी के लिए इनको गाइस हो सकता है रेस्ट दिया गया था, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगे अगर खेलते हैं तो दोस्तों स्मॉल लीग और हेड टू हेड में तो आप इनको ड्रॉप नहीं कर सकते हो। बाकी बॉलिंग की बात करेंगे तो तीन बॉलर को मैंने इंपॉर्टेंट बताया था। यहाँ पे अगर आप देखोगे पूरे दो ओवर गेंदबाजी करेंगे, बीस रन ने पूरे दो ओवर गेंदबाजी करने वाले, ए जफर भी बहुत ही शानदार खिलाड़ी दोस्तों। बाकी अग्रवाल को ट्राई करना चाहते हैं तो जीएल के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। दोस्तों मेरे हिसाब से अगर फिलहाल टीम प्रीव्यू देखा जाए तो कुछ इस प्रकार का है, जिसमें से कैप्टनसी के लिए दोस्तों इनको ट्राई किया हुआ मैंने, वाइस कैप्टनसी के लिए इस कम्बोज को अपने टीम में ले रहा हूँ। देखो ये ऑलमोस्ट सेफ टीम है। यहाँ पे अगर किसी प्रकार के चेंजेस होता है तो मैं आपको फाइनल टीम अपडेट करने के बाद हमारे टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक दे दिया गया है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।